अगर आप पंचाई चुनाव लड़ना चाहते हैं तो जान ले यह जरूरी बात बिहार में इस साल होने वाले पंचाई चुनाव को लड़ना चाहते हैं तो जान लेए जरूरी बात बिहार में इस साल होने वाले पंचाइज चुनाब के बारे में बताया जा रहा है कि इस साल पंचाइज चुनाब दस चरण में हो सकते हैं इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि प्रमंडलवार चुनाब होने की बात सामने आई है चुनाब आयोग की तरफ से यह भी बताया गया है कि इसार मतदान के अगरे ही दिन मतगर्ना भी की जाएगी अम दिरवाचन अयोग ने कहा है कि पंचायद चुनाब के परत्यासी अगर इन 11 मामलों से जुड़े हैं तो वह चुनाब नहीं लड़ सकते हैं राज दिरवाचन अयोग ने बिहार पंचायद अधनियम 2006 के तहट भरस्ताचार के दोसी ब्यक्तियों को पंचायद के अन पद प्राप्त करने के लिए भी अयोग घोशित कर दिया है अयोग के अनुसार यदि कोई ब्यक्ति भारत का नागरी के नहीं है तो वह चुनाब नहीं लड़ सकता है अगर उसकी उम्र सिमा 21 बरस है तो अगर वो किसी बिक्रिस मान सिखता का है तभी वह चुनाब नहीं लड़ सकता है किंद्रिय या राज सरकार या किसी अस्थानिय प्राधिकार की सिवा में है ऐसे ब्यक्तिवी चुनाव नहीं लड़ सकते हैं आयोग के अनुसार केंद्रिय राज सरकार या किसी अस्थानिय प्राधिकार के सहायता प्राप्त करने वाले कोई भी संस्था की सिवा में हो ऐसे लोग भी चुनाव नहीं लड़ सकते हैं आयोग की अनुसार भारत के अंदर या फिर बाहर किसी न्यालत और राज़िती अपराज के विभिन किसी अन अपराज के लिए 6 महिने से अधिकी अभधे के लिए उन्हें कारावास या दंड की सजा मिली है ऐसे वियक्ती भी चुनाव नहीं लड़ सकते हैं किसी कानून के तहट किसी अस्थानिय प्राधिकार के सदस होने का पातर ना रह गए हो ऐसे वियक्ती को भी चुनाव नहीं लड़ने के अनुमती दी गई है पंचायत के तहट बैतनिक पद या फिर लाव के पद पर धारक करते हैं तो वह वियक्ती पंचायत के सदस होने के पदाधिकारी होने के अयोग घोसित हो जाएंगे आयोग ने यह भी अस्पष्ट किया है कि पंचाय चुनाब के लिए चरीत्र सत्यापन पर्मान पत्र की कोई अवे सकता नहीं है बिहार पंचाय चुनाब में बद्दान करने के लिए राज निर्वाशन आयोग ने इपिक के अलावा अधार सहित कई दास्तावेजों की मानता दे दी है अयोग के तरफ से कहा गया है कि राज के बोटर मद्दान के दिन तक इपिक नहीं उपलब्द होने के सिती में इन दास्तावेजों को दिखा कर वो अपने मत का इस्तिमाल कर सकते हैं आयोग की तरब से जिन दास्तावज्यों के मानता दी गई है उनमें अधार कार्ड, फोटो युक्त पेंसन दास्तावेज, सरम मंतराला द्वारा जारी फोटो युक्त भीमा, योजना स्मार्ट कार्ड, मंडरेगा का फोटो युक्त जॉब कार्ड, RGI द्वारा जारी स्मार् सेवा पहचान पत्र भी इसमें सामिल है इसके साथ ही डाइवी लाइसेंस सांसदों विधायकों पारसदों दोरा जारी किये गए अधिकार पहचान पत्र भी इसमें सामिल किया गया है इसके साथ ही फोटो यूगत सुतंतरता सेनानी पहचान पत्र भी अगर आपके पास है त पास्पोर्ट के साथ आप मद्दान कर सकते हैं, फोटो यूग संपत्ति दास्तावेज और मानता प्राप सैचनिक संस्थान द्वारा जारी यानि किसी सिछक द्वागर अगर ये दास्तावेज आपको जारी किया गया तब भी आप मद्दान करने के अधिकारी होंगे, सिछक प्राप में अवाद।